बदायूं में दो बच्चों की निर्मम हत्या ने हर किसी को झकझोर कर रख दिया है। जिस तरीके से आरोपियों ने इस वारदात को अंजाम दिया वो हैरान करने वाला है। हैवानियत की सारी हदें पार कर दी गई, भरोसे और इंसानियत का कत्ल कर दिया गया और जिस रहस्यमय तरीके से इस वारदात को अंजाम दिया गया वो अपने आप में कई सवाल खड़े करता है। इस वारदात की पूरी कहानी मैं आपको इस वीडियो के जरिए बताऊंगी, लेकिन अगर अभी तक आपने News18 इंडिया के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। देखिए, मंगलवार को ये वारदात अंजाम दी गई और उसके बाद से ही बदायूं के इस इलाके में जहां पर ये घटना होती है वहां तनाव का माहौल देखा जा रहा है। लेकिन हुआ क्या, ये हम आपको बताते हैं। बदायूं के सिविल लाइन थाना इलाके में दरअसल आपको बता दें कि जल निगम में ठेकेदार हैं विनोद कुमार, जो अपने परिवार के साथ वहां रहते हैं। चंद कदमों की दूरी है, जो चौकी है वहां से चंद कदमों की दूरी पर उनका घर है और इनकी पत्नी दरअसल एक पार्लर चलाती हैं घर के अंदर ही। यहीं पर उनके पड़ोस में सलून का काम करने वाले जिनकी नाई की दुकान है, वो दो लोग शाम को पहुंचते हैं इनके घर पर और वहां पर पार्लर से कुछ सामान वो खरीदते हैं। उसके बाद उसके बाद वो अपना दुखड़ा सुनाते हैं। जो दो आरोपी हैं उनमें से एक जो है जिसका नाम Sajid और एक का नाम जावेद। तो Sajid, उसने कहानी सुनाई जो पार्लर चलाती हैं उन महिला को कि उनकी पत्नी दरअसल अस्पताल में भर्ती हैं, डिलीवरी होने वाली है उनकी और पैसे नहीं है उनके पास। तो पैसे की मदद के लिए वो फरियाद करते हैं उनसे कि हमारी कुछ मदद कर दीजिए, पाँच हज़ार रुपये की वो मांग करते हैं। तो इस मदद के लिए जो पार्लर चलाने वाली जो महिला है वो अपने पति को फ़ोन मिलाती हैं और उनको वो पूरी कहानी बताती है। उसके बाद पाँच हज़ार रुपये की मदद भी वो इन आरोपियों को करती हैं। आरोपी उसके बाद कहता है, ये ये जो पूरी घटना है ये हम आपको चश्मदीद जो है उन्होंने क्या कहा है उसी के आधार पर बता रहे हैं। हमारी टीम भी वहां पहुंची हुई है, News18 इंडिया की टीम वहां पहुंची है और क्या कुछ बातचीत वहां हुई है परिवार के लोगों से, उसी आधार पर हम आपको ये पूरी जानकारी दे रहे हैं। तो देखिए, उसके बाद जब पैसे दे दिए गए आरोपियों को, फिर आरोपियों ने ये कहा कि उन्हें कुछ ठीक नहीं लग रहा, उनकी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, तो वो कुछ देर वहां आराम करना चाहते हैं। अब यही बात कहकर वो ऊपर की मंजिल पर आराम करने गए और तब तक परिवार ने कहा कि ठीक है आप बैठिए, हम आपके लिए चाय लेकर आते हैं। इसके बाद परिवार में तीन बच्चे थे, इन बच्चों को बहला फुसलाकर ये आरोपी अपने पास बुलाता है और फिर जो हुआ उसकी कल्पना किसी ने नहीं की थी। दो बच्चों की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई। तीसरा बच्चा जो छोटा था उसके ऊपर भी अटैक किया गया। हालांकि उस बच्चे ने चालाकी दिखाते हुए, या यूं कहिए क्योंकि वहां पे वो शराब भी पी रहे थे जो आरोपी थे, तो कुछ कांच की बोतलें वो टूटी हुई थी, उस पर उनका पैर फिसल जाता है और तभी उस तीसरे बच्चे को मौका मिल गया भागने का। वो भागता हुआ नीचे गया, बदहवास दौड़ता हुआ ऊपरी मंजिल से नीचे पहुंचा और अपने घर में उसकी दादी और माँ वहां पर मौजूद थी और वो बच्चा कुछ बोल नहीं पा रहा था कि क्या हुआ। उसने बस इशारों में समझाने की कोशिश की। तब तक ऊपर से आवाज़ भी कुछ ऐसी आई कि परिवार के लोग जो वहां मौजूद थे वो भागते हुए ऊपर की तरफ गए और वो बच्चा ये बताने की कोशिश कर रहा था कि उनके भाइयों के ऊपर, दो भाइयों के ऊपर अटैक कर दिया गया है। और जो तस्वीर वहां उन परिवार के लोगों ने देखी वो इतनी विचलित करने वाली थी कि उसके बाद से जो उनका रोना शुरू हुआ, जो बिलखना उनका शुरू हुआ, वो अभी तक थम नहीं रहा है। लगातार बार बार परिवार यही गुहार लगा रहा है और सवाल यही पूछ रहा है कि आखिर उनकी क्या गलती थी। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि इस मामले में और क्या अपडेट है। देखिए, दो आरोपी में से एक को पुलिस ने एनकाउंटर में मार गिराया और दूसरे आरोपी की तलाश पुलिस कर रही है, लेकिन कारण क्या है इस घटना का ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है। कई जगहों पर यह दावा किया जा रहा है कि तंत्र मंत्र का चक्कर था, यानी कि जो आरोपी जिसने महिला से ये कहा था कि उसकी पत्नी अस्पताल में एडमिट है, डिलीवरी होने वाली है, उसने इस बात का भी जिक्र किया था कि अब तक जो डिलीवरीज होनी थी, मतलब पहले भी उसकी पत्नी प्रेग्नेंट हुई थी लेकिन मिसकैरेज हो जा रहा था बार बार, तो इसलिए ये ऐंगल भी सामने आ रहा है कि तंत्र मंत्र का कोई चक्कर था। उस आरोपी को ये बोला गया था कि आप जाकर बच्चे का कत्ल करें, उसके बाद ही आपके घर में बच्चा आएगा। लेकिन ये सब अभी सिर्फ कोरी अफवाहों के तौर पर आप इसे देखिए, क्योंकि इसकी पुष्टि कहीं से भी नहीं हो पा रही है। पुलिस के पास भी फिलहाल कोई थ्योरी नहीं है। परिवार का ये कहना है कि हमारी कोई आपसी रंजिश नहीं थी, सिर्फ जान पहचान इस लिहाज से थी क्योंकि जो दुकान वो चला रहे थे वो हमारे घर के ठीक सामने थी। इसके पहले ये आरोपी कभी हमारे घर में नहीं आए। अब इस पर पॉलिटिकल वॉर भी शुरू हो चुका है। एक तरफ समाजवादी पार्टी जो सत्तारूढ़ पार्टी है यूपी के अंदर, उस पर सवाल उठाते हुए, क्योंकि इसमें समुदाय विशेष का ऐंगल भी है, इससे जोड़कर देख रही है और जिस तरीके से एनकाउंटर हुआ है उस पर भी सवाल उठा रही है। जबकि दूसरी तरफ जो बीजेपी के नेता हैं उनका ये कहना है कि अगर कोई और पार्टी होती तो ये जितनी जितनी जल्दी हमने एक्शन लिया है वो एक्शन नहीं लिया जाता। लेकिन सवाल वही है, वहीं पर आकर सवाल यह अटक जा रहा है कि आखिर इस घटना के पीछे वजह क्या थी, क्या मंशा थी, क्यों इस वारदात को अंजाम दिया गया। ये कई ऐसे अनसुलझे सवाल हैं जिनके जवाब परिवार को भी चाहिए और हमें भी चाहिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा।